Hello everyone, I am Aastha, welcome करती हूँ आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. Indian railway की तरफ से group D recruitment notification release कर दिया गया है। Special recruitment 2024 का लेवल 1 के लिए notification आ चुका है। सारी इंफॉर्मेशन आपको ऑफिशियल notification के थ्रू प्रोवाइड करूंगी। ऑल इंडिया से कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। रेलवे भर्ती है, सो आप किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। लेवल 1 की भी वैकेंसी है, लेवल 2, लेवल 3, लेवल 4 अलग अलग पोस्ट पर वैकेंसी आई हुई है। और ये जो आपकी भर्ती है ये परमानेंट भर्ती है, कोई भी कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस भर्ती नहीं है, संविदा भर्ती नहीं है, परमानेंट भर्ती रहेगी। जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड हैं, इंडियन रेलवे में जॉब लेना चाहते हैं, वीडियो में बने रहिएगा। ऑफिशियल notification के द्वारा हम सारी इंफॉर्मेशन लेंगे, इंपॉर्टेंट डेट्स को कवर करेंगे, सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहेगा, सैलरी क्या रहेगी, एज क्राइटेरिया क्या है, सारा सब कुछ हम क्लियर करेंगे। तो अगर आप भी इंटरेस्टेड हैं वीडियो में बने रहिएगा। चलिए, तो मैंने इसका notification डाउनलोड किया हुआ है, हम ओपन करेंगे और इसका notification देख लेते हैं। सो, ये रहा यहाँ पर notification, अभी आप देख रहे हैं अपनी स्क्रीन पर, और इसकी क्लोजिंग डेट आप <clears throat> देख लीजिए 16 दिसंबर, मैं 6 दिसंबर बोल रही थी लेकिन 16 दिसंबर है। क्लोजिंग डेट 16 दिसंबर 2024 है। लेकिन यहाँ पर कुछ स्टेट हैं जिनके लिए अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है वो 30 दिसंबर भी रहेगी। 30 दिसंबर तक भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। कौन-कौन से स्टेट्स रहेंगे तो अभी आप देख रहे हैं, आसाम, मेघालय, मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, नागालैंड, त्रिपुरा, सिक्किम, जम्मू कश्मीर, अंडमान निकोबार, लक्षद्वीप एंड लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट, ये जो रहेंगे इनके, और हिमाचल प्रदेश, ये जो रहेंगे इनके लिए अप्लाई करने की लास्ट डेट 30 दिसंबर है। बाकी अदर स्टेट के जितने भी, किसी भी स्टेट से आप इन स्टेट को छोड़ करके बाकी अदर स्टेट से अगर आप बिलोंग करते हैं तो आपके लिए अप्लाई करने की लास्ट डेट 16 दिसंबर 2024 रहेगी। अब यहाँ पर आप देख पाएंगे applications are invited from the eligible and outstanding sports person. ये जो भर्ती है ये स्पोर्ट्स पर्सन के लिए आई हुई है। एंड इसमें फिलिंग अप ऑफ 21 पोस्ट तो आपकी लेवल 4 और लेवल 5 की है, जिसमें आपकी सैलरी 25,500 से रहेगी, और लेवल 2 एंड लेवल 3 की है जिसमें आपकी सैलरी 19,000 से 21,700 रहेगी। और यहाँ लेवल 1 की भी पोस्ट है, 25 पोस्ट लेवल 1 की है जिसमें 18,000 से स्टार्टिंग सैलरी रहेगी। ठीक है, तो ये आपकी पोस्ट है। अब स्पोर्ट्स पर्सन के लिए है तो पहले आप यहाँ देखेंगे हेडक्वार्टर ईसीआर हाजीपुर, एंड यहाँ पर आप स्पोर्ट्स पर्सन में देख लेंगे वुमेन के लिए भी है, रेसलिंग, बास्केटमैन मेल के लिए है, बास्केटबॉल में वुमेन के लिए भी है, कबड्डी में मेल के लिए है, कबड्डी वुमेन, एंड फुटबॉल मेल फीमेल दोनों के लिए है, बैडमिंटन में भी दोनों के लिए है, वॉलीबॉल में आ, सिर्फ मेल के लिए है, एथलेटिक्स में मेल फीमेल दोनों के लिए है। और यहाँ पर आप इसका ये भी देख पा रहे हैं पोजीशंस, ठीक है। तो ये पोजीशंस भी आप यहाँ पर देख रहे हैं। अगर आप एक स्पोर्ट्स पर्सन है और इनमें से किसी भी एक के लिए एक स्पोर्ट्स में अगर आपने रिक्वायरमेंट जो भी रखी गई है अगर आप वो फुलफिल करते हैं तो अप्लाई कर दीजिएगा। अब यहाँ पर देखेंगे लेवल वन की पोस्ट। लेवल वन की पोस्ट रहेगी आपकी five divisions of East Central Railway. East Central Railway के जो फाइव डिवीजन है उनमें आपकी रहेगी। पहली है क्रिकेट, क्रिकेट में मेल के लिए एक है, एक नहीं है, क्रिकेट के लिए आप यहाँ पर देख सकते हैं ये, ठीक है। इसके बाद फुटबॉल में मेल के लिए एंड बैडमिंटन में मेल के लिए, बास्केटबॉल, वॉलीबॉल और हॉकी, हॉकी में सिर्फ फीमेल के लिए रहेगी। टोटल लेवल वन की 25 वैकेंसी यहाँ पर आई हुई है। एज क्राइटेरिया 18 से 25 साल है, इसमें कोई भी एज रिलैक्सेशन नहीं दिया जाएगा, नो एज रिलैक्सेशन एंड आपकी एज 1 जनवरी 2025 से काउंट की जाएगी। मिनिमम क्वालिफिकेशन एंड रिक्वायरमेंट तो for the post of level four और फाइव इसमें ग्रेजुएशन आपने किया हुआ हो। अगर आप लेवल टू और थ्री के लिए करते हैं तो आप ट्वेल्थ होना चाहिए पास, और अगर आप लेवल वन के लिए करते हैं तो आप 10th पास होना चाहिए। ओके, अब इसमें जो लेवल टू और लेवल टू एंड थ्री है इसमें आईटीआई होल्डर्स भी एलिजिबल हैं, tenth plus ITI. Okay, minimum sports norms recruitment आप रिक्वायरमेंट यहाँ पर आप देख सकते हैं। लेवल फोर फाइव के लिए क्या रहेगा, represented the country in any of the category या चैंपियनशिप इवेंट या at least third position in any of the category V championship, ठीक है। इसी तरह से लेवल टू एंड थ्री के लिए आप देख पाएंगे, अगर आपने कोई पोजीशंस ली हुई है, हासिल की हुई है तो आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। लेवल वन के लिए भी आप यहाँ देख पाएंगे represented the country in any of the category C championship events या एटलीस्ट थर्ड पोजीशन आपका फेडरेशन कप चैंपियनशिप होना चाहिए सीनियर कैटेगरी, या आपके पास थर्ड ऑप्शन भी दिया जा रहा है। तो ये वैकेंसी स्पोर्ट्स पर्सन के लिए है, कैटेगरी ए, कैटेगरी बी। अब कैटेगरी ए, कैटेगरी बी जो यहाँ पर दिया गया है, कैटेगरी सी, वी, ए, ये क्या है तो यहाँ पर आप देख पाएंगे। कैटेगरी ई में ओलंपिक गेम्स, कैटेगरी वी में ये सारे आ जाते हैं, बाकी आपकी कैटेगरी सी में ये। तो पोस्ट के हिसाब से इन्होंने बता दिया है किस कैटेगरी में चैंपियनशिप किस लेवल की पोस्ट पर होना चाहिए।
ओके, तो आप इसको चेकआउट कर लीजिएगा। अब इसका सिलेक्शन प्रोसीजर कैसे होगा, तो सिलेक्शन फीस और देख लेते हैं, फिर मैं आपको सिलेक्शन बताती हूँ। फीस यहाँ पर सभी कैंडिडेट के लिए पाँच सौ रुपये रहेगा, ठीक है। फोर हंड्रेड आपको बाद में रिटर्न कर दिया जाएगा, रिफंड हो जाएगा। जैसा कि रेलवे भर्ती में रहता है, एप्लीकेशन फीस जो आप फिल करते हैं वो एग्जाम या सिलेक्शन के टाइम पर आपका रिटर्न, जैसे एग्जाम होता है तो एग्जाम के टाइम पर रिटर्न हो जाता है रिफंड, बाकी इसमें आपका सिलेक्शन के टाइम पर रिफंड हो जाएगा। S C S T all female candidate, E W S candidate जो रहेंगे, ई बी सी कैंडिडेट, इनके लिए ढाई सौ रुपये रहेगा। ओके, चलिए अब हम देखते हैं इसमें सिलेक्शन। तो सिलेक्शन आपका ना यहाँ पर देखिए ट्रायल के बेस पर होगा। एक तो आपका ट्रायल लिया जाएगा स्पोर्ट्स का, इसके बाद आपका जो स्पोर्ट्स अचीवमेंट है, चैंपियनशिप, पोजीशंस, ठीक है, एंड एजुकेशनल अचीवमेंट आपकी क्या है, ये सारा सब कुछ यहाँ पर देखा जाएगा। उसके बाद आपकी इस तरह से मार्किंग रहेगी। जैसे ट्रायल की मैक्सिमम मार्किंग रहेगी फोर्टी, अगर आप ट्वेंटी फाइव से ऊपर आते हैं तो फिट कैंडिडेट है, ट्वेंटी फाइव से नीचे लाते हैं तो आप अनफिट में आ जाएंगे। ओके, इसी तरह से आप यहाँ देखेंगे कि आपका टोटल मार्किंग हंड्रेड हो जाएगा। कैसे? एक तो आपका ट्रायल होगा फोर्टी परसेंट का, फोर्टी मार्क्स का, एंड स्पोर्ट्स अचीवमेंट आपका फिफ्टी मार्क्स रहेगा और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन का टेन मार्क्स मिलेगा। टोटल हंड्रेड आ जाएगा और इन्हीं के बेस पर आपका यहाँ पर सिलेक्शन किया जाएगा। कोई भी आपको यहाँ एग्जाम नहीं देना होगा। अब ये आप देखेंगे बेसिक पे वगैरह दी गई है और कितना मार्क्स आप ला रहे हैं उस हिसाब से यहाँ पर क्वालिफाइंग मार्क्स दिए गए हैं लेवल वाइज, ठीक है, किस लेवल के लिए कितना क्वालिफाइंग मार्क्स यहाँ पर रहेगा। अप्लाई कैसे करना है, तो ऑफलाइन आपको अप्लाई करना है। ए फोर साइज पेपर लेंगे आप, उस पर आपको पूरा आपका जो भी डिटेल है, बायोडाटा और पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ, ये सारा सब कुछ आपको लगा देना होगा। एंड लास्ट में आप देखेंगे परफॉर्मा आपको दिया गया है, तो उस तरह से आप यहाँ पर अप्लाई कर देंगे। डिविजन्स वगैरह का यहाँ पर दिया गया है, किसको अप्लाई करना है, कहाँ पर भेजना है, तो ये यहाँ पर आप देख रहे हैं। आप इनमें से किसी के लिए, एक के लिए जहाँ भी आप करना चाहें वहाँ पर आप सेंड कर सकते हैं। ये पूरा यहाँ पर all candidate indicated clearly sports discipline on the top of envelope, ठीक है, ये आपको एनवलप के ऊपर भी मेंशन करना होगा। तो अप्लाई करने से पहले आप एक बार चेकआउट कर लीजिएगा। अब आप ये notification डाउनलोड करना चाहते हैं तो सबसे पहले ये ईसीआर की ऑफिशियल साइट पर जाएंगे, वहां पर आप हाजीपुर हेडक्वार्टर पर जाएंगे, पर्सनल में जाएंगे और Recruitment notification पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने notification ओपन हो जाएगा। ये परफॉर्मा दिया गया है, ये आपको फिल करना है और ऑफलाइन सेंड कर देना होगा। जो एड्रेस अभी हमने देखा है उनमें से किसी भी एक एड्रेस पर आप सेंड कर देंगे। सो I hope आपको ये update अच्छा लगा हो। वैसे तो ये भर्ती group d की है लेकिन स्पोर्ट्स पर्सन के लिए है। लेवल 1 की भर्ती भी आपको दिसंबर मंथ में देखने को मिलेगी, तो channel को subscribe करके रखिएगा। जैसे ही notification आएगा मैं वीडियो प्रोवाइड करूंगी। Thanks for watching.